Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग देखेंगे चैप्टर 10 एयर, और इसके पहले के जो चैप्टर्स हैं वो सब चैप्टर्स का वीडियो मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। आप तो आप फिर स्क्रीन को टैप कीजिए, आपको राइट साइड कॉर्नर पे आई बटन दिखेगा, आई बटन को क्लिक कीजिए, वहाँ से भी video links पे आप जा सकते हैं। चलिए हम लोग स्टार्ट कर लें। आ, क्या कहा गया है, air is present all around us. Air है ना हमारे चारों तरफ प्रेजेंट है, ये हम सब जानते हैं। Okay, we can feel it but can not see it. हम इसको केवल फील कर सकते हैं, देख नहीं सकते हैं। ओके, एयर को हम लोग नहीं देख सकते हैं। This is because pure air is colourless, इसलिए चूँकि वो कलरलेस है, उसमें कोई कलर नहीं है, इसलिए एयर को हम नहीं देख सकते हैं। आगे है ऑर्डरलेस, इसमें किसी तरह का गंध नहीं है, ना ही सुगंध है और ना ही दुर्गंध है। फिर टेस्टलेस, किसी तरह का टेस्ट नहीं है एयर में, है ना। नेक्स्ट सेंटेंस है we feel air only when it blows, है ना, हम एयर को तब फील करते हैं जब ये ब्लो करता है, ओके, जब ये बहता है। नेक्स्ट सेंटेंस हम, नेक्स्ट पैराग्राफ में हम देखते हैं, यहाँ पे अपना नया टॉपिक स्टार्ट हो गया है, कॉम्पोजिशन ऑफ एयर, यानी एयर क्या-क्या चीज़ों से मिलके बना हुआ है। तो air is an invisible mixture of gases, है ना, ये एक मिक्सचर है। एयर क्या है ना, मिक्सचर है, और डिफरेंट डिफरेंट गैसेस इसमें मिले हुए हैं। Okay, it is made up mainly, it is made up mainly of nitrogen. Nitrogen इसमें ज़्यादा मात्रा में है और उसका कितना परसेंटेज है तो 78% and oxygen nearly 21%। It also contains water vapor and a small amounts 1% of other gases. Okay, तो 1% में कौन-कौन से गैसेस हैं देखिए, these other gases include carbon dioxide, ozone, helium and hydrogen among others. Okay, यहाँ पे एक पिक्चर के रूप में हम लोग को दिखाया गया है, ये देखिए सर्कल बना हुआ है। ओके, और इसका 78% है ना मैक्सिमम पार्ट क्या चीज़ क्या दिखाया गया है, नाइट्रोजन दिखाया गया है। और फिर यहाँ पे 21% दिखाया गया ऑक्सीजन, और यहाँ पर अदर गैसेस हैं और इनका इसका कितना परसेंटेज है तो 1%। इसमें क्या क्या है हम लोग यहाँ पे देख लिए हैं। ओके, ये देखिए इधर लेफ्ट साइड। तो ये एक पिक्चर था कॉम्पोजिशन ऑफ एयर को दिखाने का। फिर यहाँ कहता है do you know the amount of water vapour present in air determines the humidity of air. Okay, तो कितनी मात्रा में वाटर वेपर प्रेजेंट है एयर में, है ना, वो क्या डिटरमाइन करता है, वो डिटरमाइन करता है ह्यूमिडिटी को। ओके, अगर ज़्यादा मात्रा में वाटर वेपर प्रेजेंट होगा, है ना, एयर में, तो इसका मतलब हो गया कि ये जो अपना ह्यूमिडिटी है वो क्या है, ज़्यादा है। ओके, तो ज़्यादा मात्रा में वाटर वेपर कौन सा मौसम में प्रेजेंट रहता है बताइए। हम लोग जानते हैं ना रेनी सीजन में है ना वाटर वेपर ज़्यादा मात्रा में रहता है एयर में। ओके, तो रेनी सीजन में ये जो ह्यूमिडिटी है वो ज़्यादा होता है। वहीं समर सीजन में ह्यूमिडिटी क्या होता है ना, बहुत कम होता है। तो नेक्स्ट ये हम जान गए इम्पोर्टेंस ऑफ एयर। एयर क्यों इम्पोर्टेंट है हम लोगों के लिए, है ना, किस तरह से इम्पोर्टेंट है, तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे। Air is very important for animals and plants. Animals और प्लांट्स दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है एयर, और किस तरह से इम्पोर्टेंट है वो देखिए। All the animals including human beings need oxygen to live. जितने भी लिविंग बीइंग हैं, ओके, उसमें उसको है ना जीवित रहने के लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। They all need this oxygen every minute and second of their life. हर एक मिनट और हर एक सेकेंड में उसको ऑक्सीजन चाहिए, बिना ऑक्सीजन का वो जीवित नहीं रह सकता है। They take oxygen gas, they take oxygen from air through the process of breathing, है ना। ब्रीदिंग प्रोसेस में वो क्या करता है ना, एयर जो इनहेल करता है, ओके, हाँ, जो लिविंग बीइंग एयर इनहेल करते हैं, हाँ, उसमें जो ऑक्सीजन है उसका वो इस्तेमाल कर लेते हैं। Okay, the oxygen present in air is use to produce energy from the food that is eaten. देखिए जो फूड हम लोग खाते हैं, आ, वो फूड एनर्जी हम लोग को दे रहा होता है, ओके, लेकिन वो एनर्जी हमको तब देता है जब हम लोग है ना ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं, यानी ऑक्सीजन का उपयोग कर लिया जाता है वहाँ पर। In this process carbon dioxide gets formed which is breathe out. तो इस प्रोसेस में जो हम लोग फूड खाते हैं, ओके, फूड आइटम ले रहे हैं, आ, वो हम लोग को एनर्जी दे रहा होता है, और एनर्जी तब देता है जब वो ऑक्सीजन गैस को यूज कर लेता है। ओके, तो इस प्रोसेस में ना आ, कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म होता है, और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये हम लोग क्या करते हैं ना, ब्रीद आउट कर देते हैं। Okay, oxygen is also required for burning. और ऑक्सीजन क्यों ज़रूरी है, बर्निंग के लिए, है ना। कोई भी ऑब्जेक्ट अगर बर्न करता है, जैसे हम लोग फ्यूल को बर्न करते हैं, ओके, आ, पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, केरोसिन हो गया, ये सब क्या है ना फ्यूल्स हैं। इसको बर्न करने के लिए ना ऑक्सीजन चाहिए होता है, बिना ऑक्सीजन का वो फ्यूल बर्न नहीं करेगा। तो आप समझ गए कि अगर फ्यूल नहीं बर्न करेगा, जैसे डीजल हो गया, डीजल अगर नहीं बर्न करता है तो व्हीकल्स नहीं चल पाएंगे, है ना। आप जितने भी व्हीकल्स रन करते हैं उसमें जो फ्यूल्स हम लोग डालते हैं वो बर्न करता है, ओके, वहाँ पे उसका कंबसन होता है, और उसके लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। तो ऑक्सीजन किस लिए जर-, क्या चीज़ के लिए ज़रूरत हो गया, तो बर्निंग के लिए। और दूसरा क्या हो गया, तो हम लोगों को एनर्जी, है ना, मिलने के लिए। ओके, ये हो गया इम्पोर्टेंस ऑफ air. फिर हम आगे आते हैं। The following activities help us to understand the importance of air in our life. एक एक्टिविटी हम देखेंगे और इससे हमको ये पता चलेगा कि कितना इम्पोर्टेंट है एयर। एक्टिविटी क्या कहता है देखिए, टेक टू लाइटेड कैंडल्स, है ना, हम लोग को लाइटेड कैंडल्स लेने हैं, ओके, और cover one of them with a glass tumbler which is taller than the candle. ये जो दो कैंडल हम लोग लिए हैं, ये मान लीजिए कि हम लोग पहला कैंडल लिए और ये दूसरा कैंडल लिए, ओके। क्या करना है हम लोग को, एक कैंडल को, है ना, जो पहला कैंडल है इसको एज इट इज रहने दीजिए, है ना, दूसरे कैंडल को हम लोग जार से कवर कर देते हैं, है ना, ये जो ग्लास का जार है इसे क्या किए, कवर कर दिए। क्या होता है, व्हाट डू वी ऑब्जर्व, हम लोग क्या देखेंगे, the covered candle soon gets put off, put out, okay. जो जिस कैंडल को हम लोगों ने कवर कर दिया है ना, वो अपने आप पुट आउट हो जाता है। But the but the uncovered candle keeps on burning. लेकिन जिस कैंडल को हमने कवर नहीं किया था वो कैंडल अभी भी बर्न, अभी भी जल रहा है, ओके, बर्न कर रहा है। तो ऐसा क्यों हुआ? This is because the covered candle soon used up all the oxygen present in the air inside the tumbler. तो टम्बलर के अंदर जितना भी ऑक्सीजन प्रेजेंट था, है ना, वो कैंडल यूज कर लिया, और चूँकि उसको अब फर्दर ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, कहीं से भी नहीं मिल रहा है, आप देखिए, है ना, ये क्लोज हो चुका है, ऑक्सीजन का पास, ऑक्सीजन पास वहाँ पे नहीं हो पा रहा है, ओके, इस वजह से वो कैंडल क्या है ना, अपने आप बंद हो जाता है, है ना, बुझ गया है। Does it does not, it does not get more air and hence more oxygen needed by it to keep burning, it therefore stops burning after a while. और इसलिए ये जो है सो धीरे धीरे बर्न करने के लिए बंद कर देता है, okay, stop burning. Next activity हमारे पास है, plant also require air to live and grow. Plants को भी चाहिए ग्रो करने के लिए और जीवित रहने के लिए क्या चाहिए, एयर चाहिए, ओके। हम इसको कैसे चेक करेंगे, तो इसके लिए फिर से एक्टिविटी यहाँ पर है, हम लोग देख लें। टेक टू पोटेड प्लांट्स, क्या कहा गया ना, हम लोग को प्लांट्स लेने हैं, है ना, दो प्लांट्स लेने हैं और ये पोटेड हैं, पोटेड है मीन्स गमला में लगे हुए हैं, ओके, ये हम लोग ध्यान रखेंगे। देख लीजिए ये दोनों हैं, ओके।
Add water to both the plants and keep them in sunlight. हम दोनों ही प्लांट को वाटर देंगे, है ना, और फिर उसको कहाँ पे रखेंगे, सनलाइट में रखेंगे। Cover one of the plants, है ना, एक प्लांट्स को हम क्या करेंगे, कवर कर देते हैं with a thin transparent plastic sheet, है ना। एक प्लांट जो है उसको हम प्लास्टिक सीट से क्या किया ना, कवर कर दिए। Okay, observe the plants for some days, फिर कुछ दिन तक हम ऑब्जर्व करते हैं। The plant which is kept covered with plastic sheet will shrink up and dry out after some days. तो जिस प्लांट्स, जिस प्लांट को हमने कवर कर दिया था वो क्या होता है ना, ड्राई हो जाता है, है ना, और श्रिंक हो जाता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि उसको एयर नहीं मिल रहा है। ओके, क्योंकि आपने प्लास्टिक उसको कवर कर दिया तो उसको एयर नहीं मिल रहा है। The other plant will remain healthy, और जो दूसरा प्लांट है जिसको हमने कवर नहीं किया है वो अभी भी हेल्दी है। तो इसका क्लियर रीजन ये हुआ कि जिस प्लांट को हम लोगों ने कवर कर दिया उसको एयर नहीं मिल रहा है, और एयर नहीं मिल रहा है इस वजह से वो प्लांट अपने आप को सर्वाइव नहीं कर पाया। ओके, नेक्स्ट हमारे पास पैराग्राफ में देखेंगे आ, इसका answer, this is because plants need air to live, है ना। इसका रीजन क्या है ना, प्लांट्स को क्या चाहिए, एयर चाहिए जीवित रहने के लिए। They use the carbon dioxide, है ना, ये कार्बन डाइऑक्साइड यूज करते हैं present in the air to prepare their own food by a process known as photosynthesis. Okay, तो फोटोसिंथेसिस क्या हो रहा है ना, वो एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें, जिसमें प्लांट्स, ग्रीन प्लांट्स जो है ना, वो अपना फूड खुद से प्रिपेयर कर लेते हैं। ओके, और ये प्रोसेस क्या कहलाता है, फोटोसिंथेसिस कहलाता है। इसमें से आ, कौन सा गैस यूज कर लिया जाता है प्लांट्स के द्वारा, तो carbon dioxide. Okay, they carry out this process in the presence of sunlight, और सनलाइट के प्रेजेंस में ये प्रोसेस कंप्लीट होता है। तो हम लोगों से अगर पूछा जाता है कि फोटोसिंथेसिस क्या है, तो हम लोग सिंपल में बोल सकते हैं ऐसा प्रोसेस है, है ना, ऐसा प्रोसेस है जिसमें ग्रीन प्लांट अपना फूड खुद से प्रिपेयर कर लेता है in presence of sunlight. Okay, sunlight के प्रेजेंस में, और क्या ले रहा होता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो कि एयर में है। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है nature maintains a balance. Okay, तो नेचर बैलेंस कैसे मेंटेन करता है, किसके किसके बीच, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस के बीच, ये हम जानेंगे। तो देखिए क्या कहता है, animals and humans beings, animals and human beings use oxygen present in the air and give out carbon dioxide gas. Okay, तो एनिमल्स और जो ह्यूमन बींग्स हैं वो क्या यूज करते हैं, ऑक्सीजन गैस यूज कर लेते हैं जो कि एयर में प्रेजेंट है। और क्या देते हैं, क्या छोड़ रहे होते हैं, give out carbon dioxide gas, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को रिलीज कर देते हैं। कहाँ पे? एटमॉस्फेयर में। फिर है plants on the other hand consume carbon dioxide during photosynthesis in day time, they then give out oxygen. और वो uh, क्या कंज्यूम करते हैं ग्रीन प्लांट? तो ग्रीन प्लांट कंज्यूम करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड और क्या देते हैं, क्या रिलीज करते हैं, ऑक्सीजन गैस को रिलीज करते हैं। In this way a balance of carbon dioxide and oxygen is maintained in the air. और इस तरह से नेचर में, एयर में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के बीच बैलेंस बना रहता है। आइए इसको हम पिक्चर के माध्यम से यहाँ पे समझ लेते हैं। हम यहाँ पे देख रहे हैं ना, उनको एक बॉय को दिखाया गया है, ओके, जो कि क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एनिमल या फिर ह्यूमन बीइंग को कह सकते हैं कि एनिमल बॉडी को रिप्रेजेंट करता है, ओके। तो ये बॉय क्या कर रहा है ना, एक्सहेलिंग कर रहा है। क्या एक्सहेल कर रहा है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस को एक्सहेल कर दिया। अभी जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस ये छोड़ रहा है वो कौन ले रहा है ना, ये ग्रीन प्लांट ले रहा है, ओके। कब? फोटोसिंथेसिस के दौरान लेता है। फिर यहाँ पे ये ग्रीन प्लांट क्या रिलीज करता है? ऑक्सीजन। और ये ऑक्सीजन कौन ले लेता है? फिर ये बॉय, हाँ, बॉय इज इनहेलिंग एयर। तो जब बॉय एयर को इनहेल करता है तो ऑक्सीजन गैस को ये ले लेता है। फिर जब वो एक्सहेल करता है, ओके, तो फिर क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को छोड़ देता है। तो एक सिंपल सा डायग्राम दिखाया गया है कि किस तरह से एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन गैस और कार्बन डाइऑक्साइड गैस के बीच बैलेंस बना हुआ रहता है, ओके। तो ये हम समझ गए हैं। नेक्स्ट है डू यू नो, हाँ, on an average a human being breathes 22,000 times and takes in about 16 kilograms of air every day, है ना। एक दिन में 16 किलोग्राम्स एयर को हम लोग लेते हैं, ओके, टेक इन। और कितना बार ब्रीदिंग करते हैं? तो 22,000 टाइम्स, ओके, इतना बार हम लोग ब्रीदिंग करते हैं एक दिन में। ये एवरेज है। एवरेज कहने का मतलब हो गया कि लगभग, है ना, ये अप्रॉक्स डेटा दिया हुआ है, ओके। नेक्स्ट है रोल ऑफ नाइट्रोजन। नेक्स्ट है role of nitrogen. Nitrogen gas present in the air is also essential for the growth of plants, okay. देखिए प्लांट्स की ग्रोथ के लिए नाइट्रोजन गैस का होना बहुत ज़रूरी है, ओके, ये लिखा हुआ है। Nitrogen gas, nitrogen helps in the rapid growth of plants, okay. अगर क्वेश्चन आता है कि नाइट्रोजन किस तरह से हेल्पफुल है प्लांट्स के लिए, तो हम लोग ये लिख सकते हैं nitrogen Helps in the rapid growth of the plants. Okay, plants को जल्दी जल्दी ग्रो करने में ये हेल्प करता है। It also helps them to develop their fruits and seeds, और प्लांट्स को उसके सीड्स और फ्रूट्स को डेवलप होने में हेल्प करता है कौन? नाइट्रोजन। चलिए ये दो पॉइंट हो गया है ना, हम लोग फर्स्ट पॉइंट ये लिखेंगे और सेकेंड पॉइंट ये हम लोग नोट कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट बढ़ लेते हैं। It also increases the size and quality of their leaves. देखिए और भी हैं है ना, it also increases the size and quality of their leaves. Leaves जो हैं प्लांट्स के उसके क्वालिटी को बढ़ा देता है, ओके, उसको हेल्दी रखता है, आप इस सेंस में समझ सकते हैं। Plants therefore require nitrogen in large amounts, इसलिए प्लांट्स को ना ज़्यादा मात्रा में चाहिए क्या? नाइट्रोजन। चलिए, however plants can not absorb nitrogen directly from the air, लेकिन एयर से डायरेक्ट, डायरेक्ट प्लांट नाइट्रोजन को नहीं ले सकता है। हम जानते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस को वो डायरेक्ट ले लेता है, ओके, बट नाइट्रोजन को वो डायरेक्टली नहीं ले सकता है। तो वो कैसे लेगा? देखिए, nitrogen gas has to be changed into other forms to be utilized by the plants. Plants के द्वारा उपयोग में लाया जा सके इसलिए नाइट्रोजन गैस को चेंज होना होता है दूसरे फॉर्म में, है ना, अदर अदर फॉर्म्स लिखा हुआ है, ओके, दूसरे फॉर्म में चेंज होना होता है। नाइट्रोजन गैस ये तो जान गए कि दूसरे फॉर्म में चेंज होना होता है। अब ये होता कैसे है तो देखिए, the bacteria present in the soil, है ना, सॉइल में जो बैक्टीरिया प्रेजेंट है help to convert the atmospheric nitrogen into such a specific forms, okay, nitrate and ammonium salt. तो ये जो नाइट्रोजन गैस है ना, ये किसमें चेंज हो जाता है? ये नाइट्रेट और अमोनियम सॉल्ट में चेंज हो जाता है, ओके। तो इसमें कैसे चेंज होता है? तो with the help of bacteria, ये देखिए बैक्टीरिया है ना, बैक्टीरिया के हेल्प से ये नाइट्रोजन गैस किसमें चेंज होता है? तो नाइट्रेट और अमोनियम सॉल्ट में, ओके। और ये कहाँ मिक्स हो जाता है? तो सॉइल के साथ मिक्सअप हो जाता है। These salts are taken by taken in by plants to get the nitrogen needed by them. और ये जो सॉल्ट्स है ना, ये सॉल्ट्स फिर प्लांट्स uh, के द्वारा ले लिया जाता है with the help of their roots, उसके रूट्स के हेल्प से ले लिए जाते हैं जो कि उसको ज़रूरत होता है। The plant the plant roots absorb these salts from the soil. Plants then use them to form to form proteins which are essential for their growth. Okay, तो ये जो नाइट्रोजन है पहले आप देख रहे हैं कि दूसरे फॉर्म में चेंज होता है, और वो फॉर्म क्या है, तो नाइट्रेट है और अमोनियम सॉल्ट है। फिर ये जो फॉर्म है वो कहाँ पे मिक्स होता है, सॉइल में, और सॉइल से प्लांट्स जो है ना अपने रूट के हेल्प से इसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ओके, और फिर क्या करता है ना, प्रोटीन यहाँ पे बनता है which are essential for their growth. और ये जो प्रोटीन है ये प्रोटीन प्लांट्स के ग्रोथ के लिए ज़रूरी होता है। यहाँ पे फ्लो चार्ट हम लोग देख पा रहे हैं, ये फ्लो चार्ट है। ओके, तो फर्स्ट में हम क्या देख पा रहे हैं, नाइट्रोजन फ्रॉम एयर। एयर में जो नाइट्रोजन है उसको वो किसमें चेंज हो रहा है, तो बैक्टीरिया के हेल्प से, है ना, वो चेंज हो जाता है। आ, किसमें चेंज होता है, स्पेसिफिक फॉर्म में चेंज हो रहा होता है। और फिर ये जो स्पेसिफिक फॉर्म है वो कहाँ पे मिक्स होता है, सॉइल में। Such a specific form of the nitrogen get absorb by plants from their for their growth, और वो अपने ग्रोथ के लिए उसको एब्जॉर्ब कर लेता है सॉइल से। फिर नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है the atmosphere a shield. Okay, atmosphere एक शील्ड है, शील्ड मतलब एक कवच समझ लीजिए, है ना, सुरक्षा कवच। वो किस तरह से ये हम लोग समझेंगे। तो our atmosphere also acts as a shield very much like an umbrella. जिस तरह से अम्ब्रेला हम लोग को बारिश से बचा के बचाता है, ओके, उसी तरह से एटमॉस्फेयर हम लोगों को भी बचा के रखता है। और वो किस तरह से, तो आइए हम जानेंगे। To protect us from harmful rays of sunlight. Sunlight में कुछ ऐसे रेज हैं जो हार्मफुल हैं, हम लोगों के लिए हानिकारक हैं, तो वो जो हार्मफुल रेज हैं उससे हम लोगों को बचा के रखता है, प्रोटेक्ट करता है, है ना। कौन बचाता है, अपना atmosphere. Ozone gas present in the upper layers of the atmosphere prevents harmful ultraviolet rays of sunlight from reaching the surface of the earth. तो आप ध्यान दीजिए क्या कहा गया है कि सनलाइट से जो अल्ट्रावायलेट रेज है, है ना, अल्ट्रावायलेट रेज आ रहा होता है, ये हानिकारक होता है। ओके, और ये रेज जो है ना हम लोगों के लिए हानिकारक है, तो ये रेज को रोक लेता है, है ना। कौन रोकता है, तो ओजोन का एक लेयर है। ओके, ओजोन गैस जो है ना उसका एक लेयर बना हुआ है आ, अपर पोर्शन पे। ये देखिए हम लोग यहाँ पे पिक्चर में देख पा रहे हैं, लिखा हुआ है ओजोन लेयर, है ना, ये पिंक कलर से देखिए एक कवच बना हुआ है। ओके, और इसमें क्या लिखा हुआ है ना, ओजोन लेयर। तो ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है हम लोगों को किससे, अल्ट्रावायलेट रेज से, ओके, जो कि हानिकारक है। These ultraviolet rays can cause skin and eye diseases in animals and affect the growth of plants. Plants के ग्रोथ को भी अफेक्ट करता है, प्रभावित करता है और स्किन कैंसर का कारण बनता है। Okay, skin disease and skin and eye disease, okay, ये ध्यान रखेंगे, स्किन और आई डिजीज का कारण बनता है। Thus ozone layer, thus ozone layer in the air protects the animals and plants from the harmful effects of the ultraviolet rays present in the sunlight. Okay, तो इस तरह से हम लोगों को आ, सेफ रखता है, ना, बचा के रखता है कौन, तो ओजोन लेयर। तो ये तो था ये आज के लिए लास्ट टॉपिक, और नेक्स्ट है अपना है पॉल्यूशन ऑफ एयर, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेसन में देखेंगे। So I hope this video will helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.